हलो, प्यारे बच्चों, एलजेबरा का टॉपिक चल रहा था और बीच में मैंने इंटीजस का टॉपिक शुरू कर दिया, आज मैं आप लोगों के एडीशन ओफ इंटीजस सिखाने जा रही हूँ, उसका क्या कारण है? क्योंकि मैं अब एलजेबरा में अब मुझे नहीं पता कि सब बच्चों को एडीशन और सब्टेक्शन करने से पहले इंटीजस के रूल आते हैं या नहीं, इसलिए मुझे एक रफ आइडिया के लिए, जल्दी से समझाने के लिए इंटीजस का एड करने का जो रूल होता है वो समझ लिजे, इंटीजस में आपके पास में प्लस के और माइनस के दोनों तरह के नंबर्स होते हैं अब इन्हें एड कैसे किया जाता है उसका एक रूल होता है प्लस का नंबर और माइनस का नंबर अगर इन दो numbers को आपको add करना है तो पहले इन दोनों के sign को आपस में multiply करना होता है तो plus minus का answer minus होता है और दो numbers हैं जो minus के हैं और उनको आपको add करना हो तो उनके बीच में multiply करेंगे अब sign में सिर्फ sign में minus minus plus minus plus minus और plus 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 इस तरीके से आपको ये table याद होनी चाहिए है अब integers का addition कैसे करते हैं जो भी numbers आपको given है उन सभी numbers को plus का sign लगा कर plus का sign किस चीज का sign है operation का जो operation हमें करना है हमें addition करना है तो हमने यहाँ पर plus का sign लगाया सबसे पहले 25 लिखा फिर plus का sign लगाया उसके बाद में यह जो 36 है उसके साथ यह जो 36 के आगे जो minus लिखा हुआ है यह 36 का खुद का अपना personal sign है यानि यह एक negative integer है तो इसको हमने bracket में लिख दिया फिर हमने दुबारा यह plus का sign लगाया यह plus का sign एड को शोग कर रहा है operation का sign है फिर उसके बाद में हम 28 के साथ में minus लगा हुआ है तो इसको हमें bracket में लिखना है सबसे पहले तो बच्चों को यह लिखना सीखना आना चाहिए अब इसके बाद में कैसे इसको solve करते है जो 25 है इसको ऐसे ही लिखा किसी भी number क्या कि कोई sign नहीं होता है तो इसका मतलब वहाँ पर plus का sign है अब यहाँ एक plus लगा हुआ है और यह bracket में minus है अब 2-2 sign जब भी कभी एक साथ हैं तो अब उसको कैसे solve करोगे नहीं कर सकते तो आपको क्या करना है इन 2 sign की multiply कर लेनी है जिस rule से मैंने आपको बताया 2 sign की multiply plus minus minus इन 2 sign की multiply करके 2 की जगे एक sign बना लेना है तो answer आगया minus वो यहाँ minus लिख दी उसके आगे 36 अब यहाँ फिर हमारे पास में 2 sign आगया फिर हमने इन 2 sign की multiply करी और उसकी जगे एक sign लिख दिया minus इस तरहां से अब हमारे पास question सिर्फ एक-एक sign के साथ वाला बन गया अब क्या करना है अब यहाँ जो 25 लिख लिखा है इसके आगे plus का sign है और यह जो 36 है इसके आगे यहाँ पहले से फिर माइनस का sign है अब इस question के इतने हिस्से को solve करना है कैसे वो समझ लिजे यह plus का sign है यह minus का sign है पहले इन दोनों sign में multiply करेंगे plus, minus, minus यह जो result आया plus, minus, minus उससे हमें यह पता लगेगा कि इन दोनों numbers को हमको minus करना है यानि कि बड़ा number तो हमेशा 36 ही होगा absolute value के हिसाब से तो 36 में से 25 minus कर दिया answer 11 है अब दुबारा फिर से इन दोनों numbers के बीच में comparison करना है कि कौन से number के आगे कौन सा number बढ़ा है जिसके आगे sign लगा हुआ है 36 के आगे minus का sign लगा है इन दोनों में से absolute value के सबसे 36 बढ़ा है तो 36 की sign minus है वो यहाँ लगाई जाएगी दूसरा number ऐसे ही उतार दिया जाएगा अब फिर से calculation करनी है यह है minus यह है minus सबसे पहले तो हमें यह पता करना है कि हमें इन दोनों numbers को plus करना है कि minus उसके लिए हमने पहले इन दोनों sign की multiply करी minus minus plus answer है plus plus का मतलब यहाँ plus का sign नहीं लगाना है plus का मतलब है इन दोनों numbers को add करना है इन दोनों को add कर दिया अब यह देखना है कि इन दोनों numbers में से किसकी value बढ़ी है 28 की value बढ़ी है उसके आगे जो sign लगा है वो sign लगा दिया यह इसका final answer है एक और example ले लेते हैं यह आपको numbers given है इनने पहले arrange करना है minus 50 लिखा 25 के आगे कोई sign नहीं लगा है तो हमने सिर्फ operation का sign लगा दिया बट 80 के आगे minus का सिर्फ का sign लगा है तो operation का sign लगा कि इसको हमने bracket में लिख दिया सबसे पहले इन दोनों के बीच में solve करना है इसके साथ minus का sign है इसके आगे plus का sign है तो सोचना है पहले इन दोनों sign को multiply करके कि हम add करें कि subtract करें minus plus minus यानि कि minus करेंगे minus करके आँसे लिखा अब sign लगाने का number आया sign कैसे लगाना है इन दोनों मेंसे जो बड़ा number है 50 बड़ा है उसका sign लगा दिया और इधार यहाँ दो numbers यहाँ sorry दो sign है अब इन दो sign का एक sign करना है plus minus minus सिर्फ एक sign लगा दिया 80 लिख दिया अब यहाँ पर इन दो sign की multiply करी फड़ से minus minus plus answer आया add करेंगे कि इन दोनों numbers को add कर दिया अब sign लगाने का number आया तो 80 के आगे 80 बड़ा number है तो 80 के आगे जो sign लगाओ है वो लगा दिया इस तरीके से हम लोग integers का addition करते हैं मुझे उमीद है आप लोगों को यह जो मैंने समझाया तरीका समझ में आ गया होगा अब next वीडियो में मैं आप लोगों को algebra में polynomials का किस तरीके से addition करते हैं वो सिखाऊंगी till then bye